तो जान लोगो सत्य जिसने हमें चिंतित का रखा हैं मैं प्रिथ्य पादाल पर तब तक विज्ञे नहीं कर सकता जब तक एक पुत्र का पिता ना बन जाओं तुम हस क्यों रही हो अरे तुम हस क्यों रही हो मुझे नहीं पता था कि मेरे पतिदेव इतने भोले हैं इतने भोले कितने भोले इतने भोले कि ये भी ज्यात नहीं कि पुत्र विवा के तुरन बाद नहीं अनेक मास पश्चात होता है तुम मुझे भोला समझकर हस रही हो और मैं तुमें अज्ञानी समझकर सब सुन रहा हूँ मैं अज्ञानी अरे मैं तो यही कह रही हूँ कि अभी अभी हमारा विवा हुआ है और समय आने पर हमें पुत्र की प्राप्ती भी हो जाएगी नहीं वराक्षी नहीं मुझे पुत्र तुम से नहीं भग्वान शिव की आराधना से प्राप्त होगा है हाँ हमारे पिता प्रजाबती कशव और देवर्शीनारत दौनोंने यही कहा है कि पप्र प्राप्ती के लिए मुझे शिव आराधना करने ही होगी कि यदि ऐसा है तो आपको अवश्य ही अपनी मनोकामना पूर्ण में करने के लिए शीवाराधना करनी चाहिए पिताश्री और देवाश्री नारत के वचन असत्ते तो नहीं हो सकते कि दोगा रक्षी एक चिंता प्रश्ण चिन बनकर मेरे सामने हैं तुम्हें छोड़कर शीवाराधना के लिए जाओं तो तुम्हें कैसा लगेगा वैसा ही लगेगा जैसा उस पत्नी को लगता है जो अपने पत्ती के मंगल कारिये में बाधत नहीं बनती और मैं भी आपको रोक कर आपकी शिवाराधना में बाधत नहीं बनूंगी मैं यहीं सोचकर चिंतित था कि विवा के तुरंद बाद तुम्हें इस प्रकाज छोड़कर आराधना के लिए जाना क्या उचित होगा शिव के समीव जाने में अनुचित क्या वो तो सर्वोपरी है उनकी आगे मैं और अन्यन्याते सब छोटे हैं आप सहर्श जाएं स्वामी इतना बड़ा निर्णय लेने से कोरू मुझे माता पिता से परामर्श करना ही होगा मेरा विचार है वे भी आपके हितने ही परामर्श देंगे कारण आप रभुभक्ति और आशिर्वाद हित्तु उनकी शरण में जा रहे हैं नहीं मुझे इस वीकार नहीं माता पिता श्री की भोई श्यवानी के अनुसाथ फुत्र प्राप्ति के बिना मेरा विजय अभ्यान सफल नहीं हो सकता और पुत्र प्राप्ति बिना तपस्या के नहीं हो सकती कि इसलिए मुझे तपस्य के लिए जाने की अनुमती दे माता मैं देख रही रिशिवा मेरे प्रताफी पुत्रों को भ्रहमित कर अब आप मौत साधे खड़े हैं नहीं माता नहीं पिता श्री को दोश क्यों दे रही हो ऐसी भविश्यवानी तो देवर्शी ने भी की थी पि क्या कहूं उस नारद ने तो हम दैत्यों के साथ सदा ही चल कपड का व्योहर किया है मुझे तो उसकी भविश्यवानी में भी कपड दिखाई देता है उत्ते जना में देवर्शी नारद को अपशप्त कहकर तुम ने उचित नहीं किया स्वार्थ और मनों कामना के मात्र और देवता को तुम भी भूलकर वैसाई करने जा रही है नारद तो सदा सभी प्राणी मात्र के हित और परोबकार के लिए प्रवृत रहते हैं ओम नमश्वार ओम नमश्वार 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 देवी बाववती इस तरह हमारी और एक टक क्या देख रही हो तेवाधी देव आप तो आशुतोष महेश्वर के रूप में प्रसित्य हैं सभी की मनों कामना भी पूर्ण करते हैं मेरी भी एक इच्छा पूर्ण करें भगवन जब यह मानती हो कि हम सभी की इच्छा पूर करते हैं तो फिर क्या कारण है कि हम अपनी अर्धांगनी की इच्छा पूर्ण नहीं करेंगे अपनी इच्छा कहो देवी आज मेरी इच्छा कगन विहार करते हुए आनंद कानं काशी जाने की हो रही है कैलाश की समान काशी भी तो आपकी प्रियक और निवास लग रही है वहां असंके शिवभक्त आपके प्रत्यक्ष दर्शन के लिए लालाइत रहते हैं आपको उनकी भक्ति और कामना का भी समुचित प्रतिपल देना चाहिए अवश्य चलो देवी हम तुम्हारी इच्छा पूर्ण करने के लिए तत्पर हैं किन्तो स्वामी नंदी और शिव के लिए नंदी भाण वबन और माटा पार्वधिक कहाने हैं क्या बता उर कैसे बतऊं कि वे कहा गये हैं इस विशय में जितना तुम्हे ग्यान है उतना ही मुझे है लगता है बोलेनाथ किसी भक्त की पुकार सुनकर उसकी साहता के लिए गये हैं और माता पार्वती वे भी साथ ही गई होगी हम ही तो लगता है हम सब को चकित करने के लिए वे अद्रिश्य हो गए अब क्या होगा पुछ नंदी भाईया क्या होगा भाईया जब तक वो परकत नहीं होंगे परतीक्षा तो करने ही होगी है कर दो आए कर दो कि शामी क्यों हम काशी पहुचने से पूर्ड मंदराचल कर बत कर कुछ समय के लिए विश्राम कर ले अवश्य की हमने निश्य कर लिया कि तुम्हारी हर इच्छा का संभान करेंगे करा है कर दो कर दो पर नमास्षिवाइब पर पर नमास्षिवाइब पर नमास्षिवाइब ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय ओम नमाशिवाय एशेशंकर मैं उस समय तक कठोर तबस्टा करता रहूंगा जब दजाब पसंद हो कर मुए पुद्ध को प्रदान नहीं करेंगे ओम नमाशिवाय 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 ओम नमाशिवा शिवाए शिवाए असुर आज हिरन्याक्ष नाराय नाराय थे भोले नार धन्य है आप और आपके लिला धन्य है यह प्रकट सकते हैं कि आप हिरन्याक्ष की तपस्या से प्रसंद होकर उसे पुत्र वश्य देंगे किन्तु वो पुत्र कहां से आएगा कैसा होगा क्या करेगा यह सकते आपके अतिरिक्त भला कौन जान सकता है कहों प्री हमाले मनभावन है अथ्वा मनद्राचल है इसलिए कि हमाले तुम्हारे पिता का घर है इसलिए कि वहां पर मेरे पती का तप स्थान है घर है और पती का घर होता है प्रिये, सौंदर ये तुम्हारे मुखमंडल पर ठैर कर, इतना अधिक सौंदर में हो गया है, कि अब वहां से दृष्टी हटाने को मनहीं नहीं करता। तुम्हारे ये दो सलोने नयद, लगता है मानू, प्रेम सुधा के दो घट है, जिन से लच्चा और आकर्षण की सुधा टपक रही हो। तुम्हारे ये रसीले अधर, मानू, फूल की दो बंखुणियां हो। जब बोलती हो, तो लगता है मानू को पुश पुछड रही है। तुम्हारे ये रूप लावण में, आकर्षण और मनुहारी सौंदर्य देखकर इच्छा होती है। कि युगों युगों तन, तुम्हारे सुंदर मुखमंडल से, आखे लाट। हुआ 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 ह झाल झाल इसकी विजित्रता भी तुम्हारी ही लीला का परिणान है देवी मेरी लीला मेरी कैसी लीला तुमने हमारी आखें बंद कर ली तब यह प्रकट हुआ इसलिए अंधा तो इसे होना ही था अब चुके इसका निवास राक्षसों के साथ होना है इसलिए राक्षसी रूप के साथ प्रकट हुआ है अब तुम्हें ही इसका लालन पालंग करना होगा मुझे जब तक यह अपने निर्धारिक अस्थान पर नहीं पहुंचाता तब तक तुम ही इसे पालोगी इसका निर्धारिक स्थान है कहां कुछ समय पश्याद तुम्हें सब कुछ ग्यात हो जाएगा यह कौन भक्त आपको पुकार रहा है स्वामी वही हिर्ण्याक्ष पुकार रहा है इस बालक का पिता क्या है हां देवी यह अंधक उसे का पुत्र बनेगा कि अधक आपको आपको नियुक्त वज परिफनों प्रेश दोग्ता आपको कोड़ा क्याएख सितम्हें सितम्हें से तुम्हेंदर जाएख रहाएँ प्रिफस्ट्रेंट्र मुझक्त ड़ इंश्या हे अशोधन पुष्पलोचन थे जटिल करणा करन नमन करके आपको पल नमन करके आपको पल पल पुकारे मेरा मन ओम डमरू धारिने नमाहा करते से चितर में दिल करते हैं कि अमन दिल करें आपको प्लेफ़ प्लेफ। र्षया अशोधन दिल के आपको पल पल पर उन दो हिरन्यगर्भा थस्मप्रियह सर्वभूतह महेश्वरह मुत्रधन की भिक्षा मांगू आपसे है धनेश्वरह आत्मा की वाठी कामे कर दो विक्सित एक सुमन ओम डमरू धारिणे नामा हा ओम डमरू धारिणे नामा हा ओम डमरू धारिणे नामा हा